फ्रेंड्स, अब आप भी ग्यारह रुपये में सोना खरीद सकते हो धनतेरस वाले दिन। दोस्तों, क्योंकि हमारा देश एक त्योहारों का और एक धार्मिक देश है, जहाँ पे बताया जाता है कि धनतेरस वाले दिन अगर हम सोना परचेज करते हैं, चाहे वो दस रुपये का हो, चाहे एक रुपये का हो, चाहे एक लाख रुपये का हो, दोस्तों वो सोना हमारे लिए बहुत ज़्यादा शुभ फलदायी होता है। और ये हमारे देश में रिवाज भी रहा है। दोस्तों, धनतेरस के दिन बहुत ज़्यादा खूब खरीदारी की जाती है गोल्ड की। तो दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको बताएंगे, अगर आपके पास ज़्यादा कैश अवेलेबल नहीं है, नगद पैसे नहीं है, तो आप कैसे घर बैठे अपने मोबाइल से ग्यारह रुपये का भी गोल्ड खरीद सकते हो।
दोस्तों सब्सक्राइब करें मोर इन्फॉर्मेशन चैनल और प्रेस करें बेल आइकन को, पाए लेटेस्ट अपडेट फ्री में।
हाय फ्रेंड्स, मोस्ट welcome है आपका अपने चैनल मोर इन्फॉर्मेशन में। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ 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 चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। साथ ही बेल का बटन जरूर प्रेस करना ताकि हम जो भी नेक्स्ट वीडियो बनाएं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। दोस्तों, हम अपने चैनल पर हमेशा बढ़िया और इंटरेस्टिंग घरेलू ज़िंदगी से जुड़ी इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं जो आपके लिए कहीं ना कहीं ज़रूर यूजफुल रहेगी। दोस्तों, जैसा कि अब दिवाली का त्यौहार आने वाला है, धनतेरस आने वाला है, इस दिन सोना खरीदना बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। दोस्तों, अगर आप भी सोना खरीदना चाहते हो और आपके पास कैश अवेलेबल नहीं है, पैसों की कमी है, तो दोस्तों आप पैसों की कमी के बावजूद भी आप ग्यारह रुपये में धनतेरस वाले दिन सोना परचेज कर सकते हो अपने मोबाइल से घर बैठे। दोस्तों, फ़िलहाल मौजूदा टाइम में सोने का रेट तीस हज़ार रुपये के आसपास चल रहा है। हालांकि जीएसटी काउंसिल की तरफ से पचास हज़ार रुपये तक सोना खरीदने पर पैन कार्ड दिखाना भी अब ज़रूरी नहीं है दोस्तों। और वैसे भी अब दिवाली के त्यौहार पे सोने की डिमांड बहुत बढ़ जाती है। तो दोस्तों, पहला ऑप्शन तो यही है PAYTM वाला, आप PAYTM से गोल्ड परचेज कर सकते हो। दोस्तों, दूसरा ऑप्शन है, उसके बाद आप किश्तों में सोना खरीद सकते हो। दोस्तों, अगर आप ज्वेलरी खरीदना चाहते हो लेकिन आपके पास इसके लिए अवेलेबल बड़ी रकम नहीं है तो आप किश्तों पर भी सोना खरीद सकते हैं, जैसे कि MUTHOOT FINANCE और TANISHQ ज्वेलर्स। दोस्तों, ये बहुत से ज्वेलर्स हैं जो आपको अच्छे विकल्प देते हैं। फेमस ज्वेलरी ब्रांड TANISHQ आपको 10 महीनों की किश्तों पर सोना खरीदने का मौका देता है। इसके अलावा दोस्तों, गोल्ड हार्वेस्ट स्कीम के तहत कंपनी आपको न सिर्फ ईएमआई पर ज्वेलरी दे रही है, बल्कि इस स्कीम को लेने वाले को स्पेशल डिस्काउंट भी दिया जाता है।
वहीं दोस्तों तीसरा ऑप्शन है MUTHOOT FINANCE का। MUTHOOT FINANCE अपनी स्वर्णवर्षम स्कीम के तहत आपको ईएमआई पर सोना खरीदने का मौका दे रही है, जिसमें दोस्तों आप कोई अच्छी सी ज्वेलरी ईएमआई पर परचेज कर सकते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं PAYTM की, कैसे आप PAYTM से सोना गोल्ड परचेज कर सकते हो। ये मैंने PAYTM ऐप इंस्टॉल कर रखा है, मैं इसको ओपन कर रहा हूँ। दोस्तों इस पर हमने पहले भी एक वीडियो बनाई हुई है, अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम आए तो दूसरी वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। आप उस वीडियो में भी आप अच्छे से देख सकते हैं कि आप कैसे PAYTM से ग्यारह रुपये तक का सोना परचेज कर सकते हो धनतेरस के दिन। तो दोस्तों ये PAYTM ओपन हो गया। आप ये देख रहे होंगे जो सेकंड लाइन है, सेकंड लाइन के अंदर ये फीस और मेट्रो के बीच में गोल्ड का ऑप्शन आ गया है। मैं इसके ऊपर टैप कर रहा हूँ। ये टैप करते ही आप यहाँ देख रहे हैं मैंने पहले भी कुछ थोड़ा गोल्ड परचेज किया हुआ है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छा विकल्प है PAYTM का, आप कम पैसों में गोल्ड परचेज कर सकते हैं। अब इसके अंदर दोस्तों बाय इन ग्राम, आप ग्राम में सोना खरीद सकते हैं, या फिर इधर आप साइड में देख रहे हो बाय इन रुपीज़, आप रुपीज़ के अंदर सोना खरीद सकते हैं। दोस्तों जैसे ही आप रुपीज़ के अंदर सोना खरीदोगे तो आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेगा एंटर अमाउंट का, और ऊपर आप देख रहे हैं गोल्ड प्राइस, इसका क्या प्राइस है। और अब मैं एंटर अमाउंट पे टैप करता हूँ। दोस्तों आप यहाँ देख रहे होंगे ग्यारह रुपये, एक सौ एक रुपये, पाँच सौ एक रुपये और एक हज़ार एक रुपये। दोस्तों आप इससे ज़्यादा भी सोना परचेज कर सकते हो, जितनी आप इसमें अमाउंट डालोगे उस हिसाब से आप सोना परचेज कर सकेंगे। अब मैं यहाँ पे एक सौ एक रुपये डाल रहा हूँ दोस्तों। जैसे ही एक सौ एक रुपये डाल के मैं यहाँ प्रोसीड करूँगा तो ये देखिए दोस्तों यहाँ प्रोसीड टू पे एक सौ एक रुपये आ गया। ये प्राइस वैलिड टाइम दिखा रहा है, पाँच मिनट तक ये वैलिड है। मैं इसको फिर प्रोसीड कर देता हूँ। तो ये ट्रांजैक्शन हो रही है दोस्तों। ये मेरे से पूछ रहा है अब कैसे करना है, PAYTM वॉलेट से या डेबिट कार्ड से। मैं PAYTM वॉलेट से करूँगा, अगर आपके पास डेबिट कार्ड है तो आप उससे भी कर सकते हैं। ये देखिए दोस्तों ये एक से एक रुपये का सक्सेस हो गया है और ये एक सौ एक रुपये का मैंने गोल्ड खरीद लिया है। दोस्तों आप इस तरह PAYTM से जितना चाहे उतना गोल्ड खरीद सकते हैं धनतेरस वाले दिन। आपको कैश की ज़रूरत नहीं है। अगर आप सोच रहे हो हमारे पास कैश नहीं है तो आप, आप सिर्फ PAYTM GOLD से, और दोस्तों इसके बाद आप इस पे गोल्ड खरीदने के बाद आपका गोल्ड इसी के अंदर जमा हो जाता है। और दोस्तों आप इसी से गोल्ड से आप इसकी होम डिलीवरी अपने सिक्के के रूप में, ये सिक्के के रूप में डिलीवरी, होम डिलीवरी आपके घर कर देंगे गोल्ड की, जितना भी आप गोल्ड इसमें परचेज करोगे। तो दोस्तों ये वो ऑप्शन था कि सोचा हमने इस पर दोबारा वीडियो बना दी जाए ताकि धनतेरस वाले दिन आपको भी बेनिफिट मिल सके दोस्तों इस स्कीम का। वैसे आप खरीदो ना खरीदो, लेकिन धनतेरस वाले दिन कहते हैं अगर गोल्ड थोड़ा बहुत भी परचेज किया जाए तो दोस्तों वो बहुत ही लक्की माना जाता है।
तो दोस्तों जितना हो सके इसको शेयर करें ताकि बाकी जो भी दोस्त है जिनको कोई प्रॉब्लम है कैश की, तो वो दोस्तों धनतेरस वाले दिन PAYTM से गोल्ड आसानी से परचेज कर सकें। तो दोस्तों अगर ये इन्फॉर्मेशन आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना, क्योंकि हम हमेशा ही ऐसी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन लाते रहते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और अच्छी इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you for watching दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।